हाय स्टूडेंट्स, इस ट्यूटोरियल का टॉपिक है fertilizer industry. मींस वो इंडस्ट्रीज जो फर्टिलाइज़र बनाती हैं और जिन्हें फार्मर्स यूज़ करते हैं अपनी क्रॉप की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए। ऐसी फर्टिलाइज़र का बहुत बड़ा रोल था ग्रीन रेवोल्यूशन को सक्सेसफुल करने में कुछ क्षेत्रों में, खासकर वेस्टर्न यूपी है और Punjab, Haryana. Anyway, fertilizer industry is centred around production of nitrogenous fertilizers. तो इसमें हमें याद रखना है कि कौन-कौन सी फर्टिलाइजर्स का यहाँ पे जिक्र किया गया। जैसे नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स का मतलब ये है कि जनरली इन्हें यूरिया कहा जाता है और इसमें लगभग 46, मतलब ये नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइजर है, तो इसकी अधिकता होती है। फॉस्फेट फर्टिलाइजर्स हैं जो फॉस्फेट बेस्ड होते हैं, अमोनियम फॉस्फेट यानी डाई अमोनियम फॉस्फेट कहा जाता है। तो डाई अमोनियम फॉस्फेट की वजह से ही इसे डीएपी भी कहा जाता है और बहुत अच्छी फर्टिलाइजर होती है and can be used for any crop. और इसके अलावा कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर्स भी हैं जिनमें एनपीके की मात्रा होती है, इन्हें हम एनपीके खाद भी कहते हैं, एनपीके फर्टिलाइजर्स एंड यानी नाइट्रोजन, फॉस्फेट और पोटाश। वैसे भी आपने सॉइल में पढ़ा होगा कि पोटाश की तो काफ़ी कमी रहती है हमारे यहाँ की मिट्टियों में। तो पोटाश जो है वो हमारे देश में आयात होता है क्योंकि हमारे यहाँ उनके ऐसे रिजर्व्स नहीं हैं जिन्हें हम कॉमर्शियली यूज़ कर सकें। कॉमर्शियली यूजेबल पोटाश या पोटेशियम कंपाउंड्स हमारे यहाँ नहीं है, कम है। आप हमारे नोट सीरीज़ वीडियो ज़रूर देखा करिए अगर आपको इनके नोट्स चाहिए। After the green revolution the industry यानी 1966 के आसपास ग्रीन रेवोल्यूशन शुरू होता है। इंडस्ट्री एक्सपेंड करती है other parts of the country में, गुजरात में, तमिलनाडु में, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, केरला में, मतलब खादों का उत्पादन स्टार्ट होता है, फर्टिलाइजर्स। और जितना भी फर्टिलाइज़र का प्रोडक्शन होता है इंडिया में लगभग आधा कंट्रीब्यूट करते हैं यहाँ के क्षेत्रों की इंडस्ट्रीज़। इसके अलावा आंध्र प्रदेश है और उड़ीसा, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र, असम, वेस्ट बंगाल, गोवा में भी इनका प्रोडक्शन होता है। मध्य प्रदेश, कर्नाटका, अरे कितने सारे राज्य तो गिना दिए गए भाई। जैसे उत्तर प्रदेश में मैं रहता हूँ तो काफ़ी प्रोडक्शन वहाँ पे होता है। इफ़को की जो इंडस्ट्रीज़ हैं काफ़ी फेमस हैं, हैं आप जानते होंगे, ये कोऑपरेटिव सेक्टर की इंडस्ट्री है। तो इस प्रकार से हमने fertilizer industry को स्टडी किया, जिसमें हमने तीन प्रकार की खादों का, यानी कि एक तो नाइट्रोजनस बेस्ड जिन्हें यूरिया कहते हैं, और डाइअमोनियम फॉस्फेट यानी डीएपी कहते हैं, और एनपीके खाद, और इनके ये प्रोडक्टिव एरियाज हो गए। और इसके साथ साथ ग्रीन रेवोल्यूशन का भी जिक्र आपको करना है। So okay, this tutorial and share. Thank you for watching.